Hello dosto, मैं हूं अभिषेक और GTU Daily Tech के इस नए एपिसोड में मैं आपका स्वागत करता हूं। यहां पे हम बताते हैं आपको latest tech news, साथ ही साथ आप लोगों के टेक क्वेश्चंस का जवाब भी मैं देता हूं। तो शुरुआत करते हैं आज की tech news के साथ, और इससे पहले कि हम आगे बढ़े पहले बात कर लेते हैं टेक पोल के बारे में। तो टेक पोल में मैंने आपसे पूछा था कि भाई कौन सा TWS यानी कि ट्रूली वायरलेस ईयरफोन आपको सबसे ज्यादा पसंद है। तो यहाँ पे बड्स एयर है, Xiaomi TWS है, लेकिन अपकमिंग वन प्लस के TWS का सब लोग वेट कर रहे हैं और 60% लोग कहते हैं कि भाई उनको वन प्लस के TWS का वेट है क्योंकि वो बहुत सही प्राइस पे भी आ सकता है और वो बहुत अच्छा हो सकता है। बाकी लोगों ने सिलेक्ट किया है रियलमी का बड्स एयर और Xiaomi के TWS 2 के लिए सबसे कम वोट्स आए हैं। और वीवो का तो यहाँ पे नाम पता ही नहीं है क्योंकि वीवो के अभी नए नए लॉन्च हुए हैं तो ज़्यादा लोगों ने उनको देखा नहीं है। और अगेन कुछ लोग समझते हैं कि भाई वीवो के थोड़े महंगे हैं, लेकिन उनको टेस्ट करने के बाद मैं आपको अपना ओपिनियन उनके बारे में बता दूंगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की tech news के साथ। और पहली tech news आ रही है मोटो जी फाइव जी के बारे में, जो कि एक स्नैपड्रैगन 765G वाला फोन है। मोटोरोला का ये फोन टक्कर दे सकता है वन प्लस नॉर्ड को अगर ये इंडिया में बिल्कुल सही प्राइस पे लॉन्च होता है। इसके बारे में जितनी ज्यादा डिटेल जल्दी जल्दी पता चलेंगी उतनी ही संभावना है कि ये इंडिया में जल्दी लॉन्च होगा। अब बात करते हैं अगली न्यूज, और वो है नूबिया रेड मैजिक 5S, जो कि एक नया गेमिंग फोन है। और ये फोन चाइना में तो है लेकिन ये इंडिया में आने वाला है और ये UFS 3.1 स्टोरेज के साथ आएगा, LPDDR5 RAM के साथ आएगा। और ये एक और गेमिंग फोन होगा जो कि Asus के ROG Phone 3 के साथ कंपीट करेगा और ये बहुत बढ़िया ऑप्शन हो सकता है अगर ये इंडिया आता है, और हो सकता है कि ये सस्ता भी हो Asus के फोन से। तो देखते हैं कब आता है, क्या होता है। फिलहाल तो नूबिया की सिचुएशन थोड़ी डामाडोल टाइप सी है, यहाँ पे उनका कुछ खास है नहीं मार्केट, लेकिन हो सकता है कि वो अपना गेमिंग फोन लॉन्च करे जैसे उन्होंने रेड मैजिक 3 किया था। अगली खबर आई है स्नैपड्रैगन की तरफ से, और ये है स्नैपड्रैगन 875G, 435G and 735G के बारे में। ये नए चिपसेट जो हैं आने वाले हैं स्नैपड्रैगन की तरफ से, और सबसे खास बात यह है कि ये नए चिपसेट आएंगे 2021 के अंदर और ये 5 नैनोमीटर बेस्ड हैं। तो यहाँ पे 835, 735 दोनों 5 नैनोमीटर के प्रोसेसर हैं, तो ऐसे में काफ़ी हाई एंड प्रोसेसर ही होने वाले हैं, काफ़ी बढ़िया प्रोसेसर होने वाले हैं। लेकिन एक और बात निकल के आई है कि यहाँ पे 875G का जो स्क्रीनशॉट है उसके अंदर ये दिख रहा है कि इसमें 100 वॉट की पीक चार्जिंग सपोर्ट होती है। तो यानी कि क्वालकॉम भी अपना 100 वॉट की चार्जिंग लेके आने वाला है। मुझे लगता है कुछ दिनों में वो अनाउंस भी हो जाएगी क्योंकि सब लोगों ने अपने चार्जर जो है अनाउंस कर दिए हैं। वीवो ने अपना अनाउंस कर दिया है, iQOO ने कर दिया है, ओप्पो ने कर दिया है, रियलमी ने कर दिया है, Xiaomi ने कर दिया है। तो ऐसे में अब बारी है क्वालकॉम की, जो कि क्विक चार्ज 5 लेके आ सकते हैं और उसको वो 100 वॉट फास्ट चार्जिंग बोल सकते हैं, जो कि अगेन ज़्यादातर फ़ोन पे सपोर्टेड होगी क्योंकि क्वालकॉम की तरफ से आएगा, यानी कि आपके हर फ़ोन के अंदर आपको वो वाली चार्जिंग मिल जाएगी। अब बात करते हैं यहाँ पे ओप्पो रेनो 4 की, जिसके बारे में और इंफॉर्मेशन आ गई है कि भाई इसके अंदर आपको हेडफोन जैक मिलेगा। नॉर्मली फ्लैगशिप फोन्स के अंदर आपको हेडफोन जैक नहीं मिलता है, लेकिन ओप्पो रेनो 4 प्रो एंड फोर में दोनों में आपको हेडफोन जैक मिलेगा, जो कि एक अच्छी खबर है। अगली खबर यहाँ पे Asus के ROG Phone 3 के बारे में है, जिसके रेंडर्स वगैरह जो है सामने आ गए हैं और इस तरह से दिख रहा है कि ये कैसा होने वाला है। हल्का सा चेंज लग रहा है Asus ROG Phone 3 में अगर हम डिजाइन की बात करें, लेकिन काफी सुंदर और अट्रैक्टिव लग रहा है। मुझे लगता है कि ये बहुत ही हाई एंड बढ़िया वाला गेमिंग फोन होगा, लेकिन साथ ही साथ इसकी प्राइस भी हाई एंड होने वाली है, यानी कि पचास हजार से ऊपर जाने वाला है Asus ROG Phone 3। तो क्या आप लोगे पचास हजार से ऊपर वाला ये फोन? ये जरूर बताना नीचे कमेंट सेक्शन में। अब बात करते हैं वन प्लस के टी डब्ल्यू एस के बारे में, जिसके बारे में बहुत इंफॉर्मेशन आती रहती है। वन प्लस ने कहीं ना कहीं जो अपना हाइप बनाने का धंधा है वो बहुत अच्छे से चला रखा है और सब लोग उनके फोन के बारे में जो भी डिटेल्स हैं वो खुद ही लीक करते हैं, चाहे वो पब्लिकेशन के थ्रू लीक करें या फिर कोई इंस्टाग्राम पे पोस्ट डाल दें। तो वन प्लस टी डब्ल्यू एस के बारे में अभी तक दो चीजें सामने आ चुकी हैं। एक तो इसमें नॉइस कैंसिलेशन आपको मिलने वाली है, दूसरी इनमें फास्ट वायरलेस चार्जिंग का सपोर्ट मिलने वाला है। ये दोनों चीजें तो सामने हैं। मुझे लगता है अगली जो चीज सामने आएगी वो होगा स्लाइडर कंट्रोल, यानी कि आप टी डब्ल्यू एस पे ऐसे करके स्लाइड करके वॉल्यूम इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हो, प्रीवियस नेक कर सकते हो, जो कि और बाकी टी डब्ल्यू में भी मिलता है, लेकिन ये इसको बहुत ही तरीके से लीक करते हैं। तो वन प्लस अपना हाइप बनाने में सबसे तेज है और आई थिंक सब लोग वन प्लस टी डब्ल्यू एस का वेट भी कर रहे हैं, जैसा हमारा टेक पोल में आपने बताया है। अगली जो खबर है वो है R M X two one eight zero, Realme का ये नया फोन चार जी बी रैम के साथ मीडियाटेक जी थर्टी फाइव के साथ जो है स्पॉट हुआ है और ये फोन आ सकता है बहुत जल्द। यहाँ पे स्टफ लिस्टिंग की तरफ से ये इंफॉर्मेशन आई है और वो बहुत अच्छी इंफॉर्मेशन देते रहते हैं, तो मुझे लगता है कि वो काफ़ी एक्टिव रहते हैं एज अ लीकर कम्युनिटी के अंदर। तो ये इंफॉर्मेशन आई है। अब ये कौन सा फोन है ये तो समय के साथ पता चल जाएगा, लेकिन हाँ रियलमी की तरफ से भी मीडियाटेक जी थर्टी फाइव वाले फोन्स आने वाले हैं। रेडमी की तरफ से redmi nine C and nine A आने वाले हैं। उनमें एक जो है नाइन सी जो है मीडियाटेक जी थर्टी फाइव वाला है और दूसरा जी ट्वेंटी फाइव वाला है। तो ये नए प्रोसेसर मीडियाटेक के आपको देखने को मिलेंगे दस हज़ार और उससे कम वाले फोन्स में, जो कि बढ़िया बात है, अच्छे फोन्स मिल सकते हैं। बाकी प्रोसेसिंग पावर कितनी होगी ये देखने वाली बात होगी और ये मैं बताऊंगा आपको जैसे ये फोन मेरे पास आ जाते हैं, अनबॉक्स कर लेता हूं मैं। रियलमी का तो नहीं आने वाला, उन्होंने मुझे ब्लैकलिस्ट कर रखा है रियलमी एक्स थ्री के रिव्यू के बाद से, अगर आपको नहीं पता है तो आपको बता देता हूं। और रेडमी का आ जाएगा और रियलमी का खरीद के कर देंगे, कोई बात नहीं, कंपैरिजन रूल लेके आएंगे आप लोगों के लिए। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं इतना कहना चाहता हूं आप लोगों से कि मेरी रिक्वेस्ट है दिल से कि प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दो भाई लोगों। मैं रोज आप लोगों के लिए टेक न्यूज इसीलिए बना रहा हूं क्योंकि आप लोग इतने अच्छे अच्छे कमेंट्स करते हो, उन कमेंट्स को पढ़ के मजा आ जाता है। मैं सभी कमेंट्स को ऑलमोस्ट हार्ट देता हूं, सबको रिप्लाई करता हूं। कुछ भी पूछना है तो पूछ लो, साथ ही साथ बस इतना है कि सपोर्ट करो, लाइक कर दो वीडियो को, सब्सक्राइब करना ना करना वो आपके ऊपर है, लाइक कर दो और कमेंट करो। अगर कुछ भी परेशानी है, कुछ भी पूछना है तो वीडियो में कमेंट करो। अगली खबर यहाँ पे वीवो की तरफ से आ रही है और वीवो ने पेटेंट करा लिया है एक नया डिजाइन जिसके अंदर उनका जो फोन है वो रोटेटिंग डिस्प्ले वाला फोन है, यानी कि डिस्प्ले का जो बॉटम पार्ट है वो रोटेट हो जाता है। अब ये कमाल की चीज़ है और वीवो कहीं ना कहीं इनोवेशन में बाकी और चाइनीज कंपनी से थोड़ा आगे रहता है। वीवो ने सबसे पहला इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर वाला फोन लॉन्च किया था। वीवो ने सबसे पहला गिम्बल कैमरा वाला फोन अभी रिसेंटली लॉन्च किया है। आगे बढ़ के सबसे पहले वो टेक्नोलॉजी लेके आए हैं, इतने कॉन्फिडेंट है वीवो। तो मुझे लगता है कि वीवो हो सकता है कि रोटेटिंग डिस्प्ले वाला फोन भी सबसे पहले लॉन्च कर दें। तो tech news यहां पे होती है कंप्लीट, लेकिन अब शुरुआत करते हैं आप लोगों के टेक क्वेश्चंस के बारे में और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टेक क्वेश्चंस हैं, इनको मिस मत करना। पहला क्वेश्चन ये आया है कि best four G phone under five thousand। अब किसी को आपको पांच हजार के अंदर गिफ्ट देना है और आप फोर जी फोन देना चाहते हो तो ऐसा किसी ने पूछा था, मैं आपको रिकमेंड करता हूं नोकिया वन। नोकिया वन एक बेसिक फोन है जो कि है तो बेसिक, लेकिन अगेन आप गिफ्ट के लिए इसको दे सकते हो और ब्रांडेड फोन है तो ब्रांडेड गिफ्ट दोगे तो ज्यादा अच्छा लगेगा। और दूसरी बात, इस फोन के अंदर अभी एंड्रॉइड टेन का अपडेट भी आया है, तो Nokia one is something which I recommend to you अगर आपको पांच हजार के अंदर फोर जी फोन देना है किसी को गिफ्ट में या फिर किसी के लिए खरीदना है, उनका बजट बिल्कुल टाइट है, पांच हजार के ऊपर वो जा ही नहीं सकते। अगला क्वेश्चन है बेस्ट टैबलेट अंडर थर्टी के। देखो टैबलेट जो है यहाँ पे दो कंपनी के सही होते हैं लेने के लिए, या तो आप सैमसंग का लो या एप्पल का लो। और सैमसंग का टैबलेट मैं आपको बता देता हूं, सैमसंग का टैब एस सिक्स लाइट जो है आपको मिल जाएगा तीस हजार के अंदर, जो कि एक अच्छा टैबलेट है। लेकिन अच्छी बात यह है कि एक नया टैबलेट सैमसंग का आने वाला है जो कि ए सेवन के नाम से देखा जा रहा है और ये बीस हजार के अंदर आ सकता है। तो अगर आप थोड़ा वेट करोगे तो आपको बीस हजार के अंदर एक अफोर्डेबल टैबलेट सैमसंग की तरफ से मिल जाएगा। देखते हैं कि क्या स्पेसिफिकेशन उसमें होंगी, लेकिन हाँ उसके डिजाइन रेंडर वगैरह लीक हो गए तो थोड़ी सी झलक आपको मिल जाएगी, यहाँ पे देख लो। अगला जो क्वेश्चन है वो है best phone Samsung under twenty thousand, यानी कि बीस हजार के अंदर अगर आपको सैमसंग का ही फोन लेना है, यानी कि नॉन चाइनीज फोन लेना है, तो कौन से दो फोन है ले सकते हैं। अब एक फोन है जो ऑनलाइन आप ले सकते हैं, वो है सैमसंग का एम ट्वेंटी वन, जिसमें आपको सिक्सटी फोर जीबी की स्टोरेज मिलेगी। और दूसरा फोन है सैमसंग का ए फिफ्टी एस, जो कि ऑफलाइन मार्केट वाला फोन है। अब ए फिफ्टी एस अट्ठारह हजार के आसपास पड़ेगा, लेकिन उसमें एक सौ अट्ठाईस जीबी की स्टोरेज मिलेगी। एम ट्वेंटी वन पड़ेगा तकरीबन पंद्रह हजार का, उसमें आपको सिक्सटी फोर जीबी की स्टोरेज मिलेगी। अब देखा जाए तो तीन हजार रुपये अगर आप एक्स्ट्रा दोगे तो आपको स्टोरेज ज्यादा मिल जाएगी। दोनों में ही सेम प्रोसेसर है, दोनों में ही एमोलेड डिस्प्ले है, दोनों की स्पेसिफिकेशन बिल्कुल आइडेंटिकल है। में अगर आप लेना चाहते हो तो या तो सैमसंग एम ट्वेंटी वन लो या फिर सैमसंग का ए फिफ्टी एस लो। ए फिफ्टी एस थोड़ा पुराना है, एम ट्वेंटी वन नया है और एम ट्वेंटी वन ज्यादा वैल्यू फॉर मनी ऑफर करता है, लेकिन स्टोरेज कम है। तो ये थी आज की tech news और साथ ही साथ आप लोगों के सवालों के जवाब। मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज लाइक बटन दबा दो, साथ ही साथ कमेंट में लिखो जो भी आप पूछना चाहते हो। फिलहाल शुरू इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, वंदे मातरम।